Hello students, today we start class 10th math chapter 1 real number exercise 1.4 question number 2 देखिए बेटा। Write down the decimal expansion of those rational numbers in question 1 above which have terminating decimal expansion. अभी आपने क्वेश्चन नंबर वन जो सॉल्व किया है पीछे, ठीक है, तो वहाँ से आपने जो टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन नंबर है वो लेके उनका आपने डेसिमल एक्सपेंशन करके बताना है। क्लियर है बेटा? तो सबसे पहले हम देखेंगे हमारे पास जो टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर थे वो कौन कौन से थे, ठीक है। ये बेटा हमने लास्ट वीडियो में किया था ये क्वेश्चन, तो आपने ये वीडियो देखनी है। यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट नंबर है हमने ये बताया था, इसमें दो थ्योरम है, 1.6 एंड 1.7। 1.6 में आपको बोला गया है जिस डिनोमिनेटर की फॉर्म टू की पावर एम मल्टीप्लाई फाइव की पावर एन की फॉर्म में है, it is a terminating decimal expansion, okay. और जिसकी फॉर्म टू की पावर एम डिनोमिनेटर की फॉर्म टू की पावर एम मल्टीप्लाई फाइव की पावर एन की फॉर्म में नहीं है तो वो non terminating repeating decimal expansion है आपके पास। क्लियर है बेटा? तो ये आपने वीडियो ज़रूर देखनी है क्योंकि इससे रिलेटेड है हमारा सेकंड क्वेश्चन। तो हमारे पास जो भी टर्मिनेटिंग नंबर है वो हम ले लेंगे, ठीक है। फर्स्ट था, सेकंड था हमारे पास बेटा, फोर्थ था और, और फोर्थ के बाद ये देख रहे हैं सेवन की फॉर्म में ये नहीं था, और सिक्स था हमारे पास नंबर, और हमारे पास एट्थ था नंबर, ठीक है, और नाइन्थ भी था, और बस नाइन तक ही थे। और ये हमारे पास टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन नंबर थे, यही हमने लेके इनको डेसिमल फॉर्म में करके बताना है। क्लियर है बेटा? तो आप करेंगे वन बाय वन। तो फर्स्ट वाला जो पार्ट है हमारे पास था वो थर्टीन अपॉन थ्री की पावर वन टू फाइव, ओके बेटा। तो यहाँ पे आपने देखा था जो हमारे पास ये नंबर है, इसको आप जब आप इसके प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो फाइव की पावर ये क्या आता है, फाइव आता है, ओके बेटा। तो हमने यहाँ पे माना था हमारे पास टू की पावर ज़ीरो है। क्लियर है बेटा? हमने ऐसे किया था, इसको क्या किया था हमने, टू की पावर ज़ीरो लिया था क्योंकि वो किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, ओके। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, टू की पावर ज़ीरो की बजाय आप इसको, इस नंबर को आपने क्या करना है, आप टेन बनाना है यहाँ पे। तो हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे टू की पावर फाइव। <clears throat> अगर बेटा कोई नंबर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो उसमें फिर हम क्या करेंगे, वो ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, क्योंकि इनका नीचे ऊपर नीचे का कैंसलिंग इफेक्ट होगा। क्लियर है बेटा? तो इसलिए ये हमारे पास थर्टीन मल्टीप्लाई टू की पावर फाइव आप ओपन करेंगे थर्टी टू आता है, और ये फाइव और टू बेस सेम अगर पावर सेम है तो बेस मल्टीप्लाई हो जाती है, तो फाइव टू ज़ा टेन हो गया तो पावर सेम आ गया। क्लियर है, ये आ गया आपके पास। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे फोर वन सिक्स आ जाएगा, टेन की पावर फाइव ओपन कर देंगे आप बेटा, तो ये आ जाएगा फाइव ज़ीरो आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे फोर वन सिक्स कितने डिजिट बनाने हैं आपको, ten, one two three four and five, ये ज़ीरो। तो ये डेसिमल एक्सपेंशन हो गया इसका। क्लियर है बेटा, ठीक है। सेकंड पार्ट है हमारे पास, कौन सा था सेकंड पार्ट? सेकंड पार्ट ही था सेवनटीन अपान एट, ओके। तो सेवनटीन अपान एट में हमारे पास टू की पावर क्या आया था, थ्री। अब हमें क्या करना है, इसको डेसिमल, अ, एक्सपेंशन बनाने के लिए हम फाइव के पावर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर भी एंड नीचे भी, ठीक है। ये आ गया हमारे पास। तो सेवनटीन मल्टीप्लाई फाइव की पावर थ्री है तो कितना मल्टीप्लाई होगा ये टू फाइव, ठीक है। अब ये हमारे पास टेन की पावर क्या बन जाएगा, थ्री, क्योंकि बेस, अ, पावर सेम तो बेस मल्टीप्लाई, ओके। तो ये आ जाएगा, जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास टू वन टू फाइव आ गया बेटा, तो ये थ्री ज़ीरो आ गए, ओके। तो आप, अ, five two one three figure point two, this is your answer, okay. Next हमारे पास है थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट कौन सा था आपके पास, fifteen upon fifteen upon sixteen, ये, ठीक है। ये हमारे पास सॉरी फोर्थ पार्ट था इसका, ओके। जो पार्ट था वही लिख रहे हैं हम, फोर्थ पार्ट। क्लियर है बेटा। अब आपने वहाँ पे तो लोएस्ट फॉर्म की थी इसकी, बट यहाँ पे आप लोएस्ट फॉर्म नहीं करेंगे, ठीक है। आपके पास आएगा बेटा फिफ्टीन अपान, आप इसके पहले फैक्टर लेंगे पूरे सिक्सटीन हंड्रेड के, तो आप लीजिए इसके सिक्सटीन हंड्रेड के टू से किए एट हंड्रेड, फिर टू से किया फोर हंड्रेड, टू से किया टू हंड्रेड, टू से किया हंड्रेड, टू से किया फिफ्टी, टू से किया ट्वेंटी फाइव, है ना, फिर फाइव और फाइव। तो मतलब आप देख रहे हैं टू के कितने पेयर हो गए, टू के पावर सिक्स हो गया ये, और फाइव और टू हो गया, मल्टीप्लाई फाइव के पावर टू, ठीक है। अब हमें टू के पावर सिक्स है तो फाइव के पावर सिक्स बनाना है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर रहे हैं बेटा। यहाँ पे टू के पावर सिक्स मल्टीप्लाई फाइव टू और मल्टीप्लाई फाइव की पावर फोर, और यहाँ पे भी आप फाइव की पावर फोर करेंगे। गलती से भी फाइव की पावर सिक्स मत करना, क्योंकि आप अपने से जो ले रहे हैं नंबर वो फाइव की पावर फोर ही ले रहे हैं, ठीक है। इसलिए जो हमने नंबर लिया फाइव की पावर फोर, फाइव की पावर फोर, तो बेटा फिफ्टीन फाइव की पावर फोर जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास, सिक्स टू फाइव। और नीचे आप देख रहे हैं टू की पावर सिक्स मल्टीप्लाई फाइव की power, base same, base same power added.
तो ये आप ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा आपके पास नाइन थ्री सेवन फाइव, तो ये टेन की पावर सिक्स, तो nine three seven five ten की पावर सिक्स को आप ओपन कर देंगे, कितना आ जाएगा फाइव सेवन थ्री नाइन, तो ये फोर ज़ीरो दो ज़ीरो और आएंगे आपके पास, ठीक है, तो ये टू ज़ीरो और लगाएंगे और ये पॉइंट आ जाएगा। ओके, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर है बेटा? ओके, ठीक है। तो नेक्स्ट आप देख रहे हैं यहाँ पे ये आपका आंसर आ गया, ये देखिए आपका आंसर है ये, ओहो सॉरी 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 सॉरी, ये आ गया आपका आंसर। ओके, ये ठीक है बेटा। तो नेक्स्ट आप देख रहे हैं अभी, अ, दूसरा पार्ट और है हमारे पास अभी सिक्स पार्ट। सिक्स पार्ट में क्या था, ट्वेंटी थ्री अपॉन टू की पावर थ्री और फाइव के पावर टू, ठीक है। तो डिनोमिनेटर ऑलरेडी हमें किस फॉर्म में दिया गया है, प्राइम फैक्टराइजेशन टू की पावर एम और फाइव की पावर एन की फॉर्म में दिया गया है, और ये मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पे आप क्या मल्टीप्लाई करेंगे, ओनली फाइव, क्योंकि आपको थ्री बनाना है इसलिए यहाँ पे भी फाइव आ जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट आप देख रहे हैं ट्वेंटी थ्री को आप फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, वन वन फाइव हो जाएगा बेटा, और ये टू के पावर थ्री और मल्टीप्लाई फाइव की power three, base same power add, तो वन वन फाइव और टेन की power three, one one five, ten open कर देंगे आप, ये थ्री फिगर है तो zero point one one five, this is answer. Okay, तो नेक्स्ट हमारे पास पार्ट कौन सा, अभी सिक्स हो गया, सिक्स के बाद कौन सा था, सिक्स के बाद, अ, था हमारे पास एट्थ पार्ट। एट्थ पार्ट में बेटा सिक्स अपॉन फिफ्टीन, ठीक है, आपने अभी लोवेस्ट फॉर्म नहीं करनी, सीधा आप सॉल्व करेंगे। सिक्स, ये क्या है हमारे पास, लोवेस्ट फॉर्म करेंगे क्योंकि यहाँ पे थ्री है हमारे पास, ठीक है, तो इसलिए आप इसकी लोवेस्ट फॉर्म करेंगे बेटा। तो आप सिक्स फिफ्टीन को आपने काटा तो ये आया हमारे पास थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री फाइव ज़ा। अब आप इसको आगे करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आप मल्टीप्लाई किसके साथ करेंगे, टू के साथ, तो टू ऊपर भी हो जाएगा। ओके, तो ये आ जाएगा फोर अपॉन टेन, आंसर क्या आ जाएगा zero point four. Okay, clear है ये। तो नेक्स्ट हमारे पास पार्ट है टेन वाला, टेन में है हमारे पास थर्टी फाइव अपॉन फिफ्टी, ठीक है, यहाँ पे फाइव टू ज़ा टेन, टेन, टेन फाइव ज़ा, तो यहाँ पे कटिंग करने की ज़रूरत नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे और कोई नंबर नहीं आ रहा प्राइम नंबर, सिर्फ टू और फाइव ही है, तो इसलिए आप इसको, अ, लिखेंगे थर्टी फाइव। यहाँ पे बेटा हमारे पास कितने आ जाएंगे बोलो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव टू ज़ा, तो फाइव की पावर टू आ गया और टू आ गया है ना, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी। तो अब आपको क्या मल्टीप्लाई करना है, ओनली टू।
ठीक है, ओनली टू क्यों? क्योंकि आपको ये टू के पावर टू बनाना है, इसलिए सेवेंटी अपान फाइव के पावर टू मल्टीप्लाई टू के पावर टू, तो कितना आ जाएगा ये सेवेंटी अपान टेन की पावर टू, तो सेवेंटी अपान कितना आ जाएगा हंड्रेड, एक ज़ीरो से एक zero cut, zero point seven answer. Okay, clear है? तो थैंक यू।